अनकेडमी, लेट्स ट्रक इट अंगनवारी वर्कर्स, हेलपर्स और आश्या जो वर्कर्स हैं उन्होंने अपने आपको रिजिस्टर करने के लिए पहल की है क्या है पूरी न्यूस क्यों ऐसा किया जा रहा है साथी आश्या वर्कर्स के बारे में हम डीटेल में बात करने वाले हैं और थोड़ा साम आयश्मान भारत स्कीम के बारे में भी चर्चा करेंगे जिसमें इनको सम्मिलित किया जा रहा है चले शुरुबात करते हैं विद्धी न्यूस सो सेंट्रल गवर्मेंट ने अनाउंस किया था अपना है डिसिजिन तो कि वो इंक्लूड करेंगे आयश्मान भारत स्कीम किया है उसमें इनको इंक्लूड किया जाएगा इसके बाद से इस अनाउंस्मेंट के बाद से ही जो कि किया गया था हमारी फिनांस मिनिस्टर के बाद हेल्थ मिनिस्ट्री को अभी तक आधार डीटेल्स रिसीव हुई हैं लगबग 33 लाग आंगनवारी वर्कर्स और हेल्पर्स की और लगबग 3 लाग से जादा आश्या वर्कर्स की फ्रॉम वेरियस स्टेट्स तो आगे बढ़कर इस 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 स्कीम में हिस्सा बनने के लिए जो आंगनवारी वर्कर्स हैं जो आशा वर्कर्स हैं उन्होंने अपने आधार कार्ट को सब्मिट करना डीटेल देना शुरू कर दिया है ठीक है आयुश्मान भारत प्रदानमंत्री जन आरूग्यय योजना ABPMJAY ये प्रवाइड करती है हेल्थ कवर और रुपीज 5 लाक of family per year जो कि poor और vulnerable families को दिया जाता है और यह decision था to include this group of health workers इसको announce किया गया था हमारी finance minister के द्वारा during the presentation of interim budget 24-25 ठीक है हम जानते हैं इसके बारे में और देखा भीता हमने budget highlights में भी देखा होगा आज के session में हम डीटेल में आशा वर्कर्स के बारे में और आईश्मान भारत ज यह मेरा चोटा से इंट्रक्शन है दोस्तों यह मेरा टेलिग्राम चानल जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इस अभी class की update schedules pdf के लिए किसी भी डाउट या query के लिए भी अनकादमी के offline center at karolbagh पर आपको यह courses मिल जाएंगे फिलाल अगर आप 35% discount अवेल करना चाहते ह में आपको एक form दिया गया है sorry description box में एक link दिया गया है उसमें एक form है उसको फिल कर दीजिए educator code या फिर educator name आपसे पूछा जाएगा तो code है nd life 10 और नाम है निधी धाका तो आप यह फिल कर सकते हैं code और नाम मत भूलेगा दोस्तों n निधी धाका नाम है मेरा और nd life 10 मेरा code है अब जब यह form फिल करते हैं ना तो आप जब सब्मेट करते हैं इस form को और आप सेंटर विजिट करते हैं तो आपको automatically discount मिल जाता है कोई और जानकारी के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं इस number पर call कर सकते हैं मुझे टेलीग्राम चैनल पर भी connect कर सकते हैं मुकरज PCS की तेयारी भी आपको कराई जा रही है बहुत ही nominal प्राइस पर तो अगर आप इसका benefit उठाना चाहते हैं तो अभी सेंटर विजिट कीजिए सेंटर लाइन से आप इन नमबर पर call भी कर सकते हैं चलिए so ministry जो है उन्होंने ये note किया है ये कि आशा जो प्रोग्राम है बह 2005 और 2006 में as a part of national rural health mission NRHM with a focus on rural areas especially जो ग्रामी शेत्र है उनके लिए इसको शुरू किया गया था वहाँ पर चीजों को समहलने के लिए awareness generate करने के लिए बहुत सारे चीजों के लिए इसको बाद में extend कर दिया गया था with introduction of national urban health mission in 2013 इसके बाद इसका जो reach था जो आशा प्रोग्र अगर हम आशा की बात करें तो आशा workers एक बहुत ही crucial role play करती है in the community health education and promotion वो किसी भी तरह की जो information with respect to your health and hygiene, nutrition, sanitation, hygiene processes, practices इन सब के बारे में वो information provide करती है वो महिलाओं को counseling provide करती है on birth preparedness, safe delivery practices, breast feeding हो या फिर complimentary feeding हो या immunization हो मतलब जो भी महिलाओं से संबंदिध hygiene, sanitation के issues है या उनके जच्चा बच्चा से related issues है मतलब बच्चे महिला pregnant है या delivery के बाद की जो चीज़े है उन सब के बारे में ये information provide करती है, awareness generate करती है आशा workers basically mobilize करती है communities को और facilitate करती है मतलब इक तरह से mediator का काम करती है कह सकते है कि तेजी से पहुचाती है health services को जो भी आंगनवाडी centers में available है, sub centers में available है या फी जो भी ग्रामीन शेत्रों में primary health centers होते हैं वहाँ पर available है तो इससे एक gap है between the community and the healthcare facilities उसको bridge करने का काम आशा workers यहाँ पर करती है अब इनका selection कैसे होता है, कौन बनता है आशा worker तो आशा workers को select किया जाता है through a systematic process, बहुत है systematic process है जिसमें बहुत सारे stakeholders होते हैं जिसे community groups हुए, self-help groups हुए, block district nodal officers हुए, जो village health communities है या ग्राम सबायाज है उनको involved किया जाता है इस process में, selection criteria जो है वो prioritize करता है उन महिलाओं को ज प्रेफरेबल age group है, वो 35-45 वर्ष का यहां पर देखा जाता है, तो इस age group में जो महिलाए होती है, इक पटिलग गाहों से उसी गाहों से जहां पर यह काम करेंगी, वहां से इनको select किया जाता है by these stakeholders through a systematic process, ठीक है, अगर health ministry के figures की हम बात करें तो around 13 lakh आंगनवाडी workers और 10 lakh आ देश में फिलाल 9.83 लाक आशाज है, in position against the target of 10.35 लाक, मतलब 10.5 लाक होनी चाहिए, उससे कम है, ठीक है, across 35 states and UTs, 35 states because इसमें गोवाज अटा दिया गया, उनके अलावा बाकि जो state और UTs है, वहां पर लगवग 9.83 लाक आशाज काम करती है, 20-21 के जो update है, उसके according हमें ही पत community of volunteer program, यह बहुत ही, एक volunteer program की तरह ही देखा जाता है आशा को, तो यह सबसे बड़ी community है, ठीक है, अब अगर हम आईशमान भारत PMJY की बात करें, तो यह दुनिया की सबसे बड़ी health insurance scheme है, जिसको पूरी तरह से सरकार के दोरा finance किया जाता है, इसको launch किया गया था February 2018 में, औ और यह offer करती है समा 5 लाक रुपीज, जैसे कि मैंने आपको बताया था, पर family, पर secondary and tertiary care, मतलब जो hospital में जो cares होती है, उसके लिए, इन सब चीजों के लिए, जो health benefit packages होते हैं, उसमें surgery, medical aid, day care treatment, और medicine and diagnostic cost भी include किये जाते हैं, भारत में फिलाल 55 करोड ऐसे लोग हैं, जो 12 करो body workers और helpers हैं, उनको भी include किया जाएगा, according to the recent announcement made by the finance minister, ठीक है, चलिए, अगर हम सरकार की, मतलब जो cards किये, create किये गए हैं, और क्या-क्या hospital facilities मिलती हैं, उनकी बात करें, उसके data को देखें, तो सरकार ने create किये हैं, approximately 28.45 क्रोड आईश्वान cards till 20th December 2023, still counting, जिसमें a total of 6.11 क्रो hospital admissions हैं, जिनकी costing है around 78,188 क्रोड, जो कि authorized किये गए हैं under the scheme, जिसमें से 1.7 क्रोड hospital admissions worth रुपीज 25,000 क्रोड have been authorized during 23 January से December 2023 तक, ये पिछले साल का है, और ये overall जब से scheme स्टार्ट हुई है, 2018, तो हम देख रहे हैं कि काफी जादा इसमें coverage दिया गया, एक तरह से हम कह सकते हैं कि health, social security के परिपेक्ष में ये बहुत ही महत्पून, एक योजना है, जो सरकार के दोरा शुरू की गई थी, अब इसमें आंगनवाडी workers और आशा, जो workers हैं, उनको include करके, उनको भी एक तरह से हम health, security, social security प्रवाइड करने की तरफ सरकार कदम बढ़ा रही है, चली, offline centers की बात क वाइफा फसलिटी भी आपको यहां मिलती है, आप center विजिट कर सकते है, विद्माइ, CodeND, Life 10, या फिर आप मेरा नाम भी बता सकते है, निदी धाका, तुदी जहां भी आप council से मिलते है, center में, तो आपको पूरा तरह से guide कर देंगी, पूरे process के लिए, ठीक है, that'll be all from my side, I hope you like the session, do not forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about your latest updates, thank you so much, God bless, take care, bye-bye. झाल